नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो वीडियो है हमारे पास वो इसलिए है दोस्तों, मेरे पास जो सबसे ज़्यादा जो कमेंट आते हैं वो ये आते हैं कि सर जो हमारा पाँच वोल्ट का bluetooth kit होता है उसके अंदर हम कितने ohms का स्पीकर लगाएं, कितने वाट का स्पीकर लगाएं, और जो जब हम इस पर कोई स्पीकर लगा देते हैं तो इसमें आईसी बहुत हीट होता है और जो हमारा मॉड्यूल कार्ड है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो देखिए वहाँ पर आप क्या प्रॉब्लम करते हो वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले मैं आपको मॉड्यूल कार्ड दिखा देता हूँ कि आपको जो पाँच वोल्ट के मॉड्यूल कार्ड है वो मिलते हैं दो तरीके के। एक मिलता है सिंगल आईसी ऑडियो में और एक मिलता है डबल आईसी ऑडियो में। मॉडल आपका <coughs> सॉरी मॉडल आपका कोई भी हो सकता है। यहाँ पर सिंगल आईसी का भी हो सकता है, डबल आईसी का भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो कनेक्शन में गड़बड़ी होती है वो कहाँ होती है। देखिए जैसे ही मैंने किसी भाई को कमेंट में कहा कि आपका जो स्पीकर है वो फोर ओम ohms का उसके ऊपर बेस्ट रहेगा, लेकिन वहाँ पर बहुत से भाई देखिए दिक्कत क्या होती है। देखिए अब जैसे कि ये woofer है, देखिए ये woofer है हमारा और ये स्पीकर है। देखिए मैं दोनों को आपको चेक कराता हूँ पहले। तो यहाँ पर देखिए मैं इस मल्टीमीटर को रख लेता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ पहले इसके अंदर। देखिए ये स्पीकर है हमारा, तो इसके जो ohms है अभी वो यहाँ पर देखिए तीन ओम दिखा रहा है। अब मैं इसके ohms चेक करता हूँ, यहाँ पर इसके सात ओम है, यानी कि जो हमारा woofer है उसके सात ओम दिखा रहा है और जो स्पीकर है उसके तीन ओम दिखा रहा है। तो यहाँ पर मैं जब कमेंट में बोलता हूँ कि फोर ohms का स्पीकर आपको लगाना है, ये देखिए ये फोर ohms स्पीकर है दस वाट में, तो दस वाट का जो स्पीकर है पाँच वोल्ट की जो हमारी किट है उस पर सबसे अच्छा रहता है। अब वाटेज तो आपने दस वाट ले ली, लेकिन वहां पर बहुत से भाई अब देखिए दिक्कत क्या करते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे कि मैंने तीन ओम से इस पे चेक करा, तीन इस पे चेक करा, तो वो क्या करते हैं इन दोनों स्पीकर को पैरेलल कनेक्शन करके एक सिंगल आईसी के ऊपर लगा देते हैं, सिंगल आईसी के बोर्ड पे। तो वहां पर आपका आईसी हीट होगा ही होगा। अब क्यों होगा वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए कभी भी अगर आप दो स्पीकर लगा रहे हो तो आईसी के अंदर, बोर्ड के अंदर दो आईसी होनी चाहिए, तभी आप इस स्पीकर को पैरेलल में लगाएं। और अगर आपको सिंगल आईसी से इन दोनों स्पीकर को चलाना है फोर ohms के, तो आपको ये स्पीकर जो है एट ओम के लेने पड़ेंगे। एट ओम के स्पीकर तब आप पैरेलल कनेक्शन करके तब इस पे चला सकते हैं। अब वो मैं आपको क्यों बता रहा हूँ वो मैं आपको दिखाता हूँ कि पैरेलल कनेक्शन करने से होता क्या है। देखिए ये मैंने प्लस जोड़ दिया और ये मैंने यहाँ पर प्लस लगा दिया। अब प्लस से प्लस और माइनस से माइनस लगा देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर प्रॉब्लम आएगी क्या, वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए जैसे कि आपने पैरेलल कनेक्शन कर दिया, पैरेलल कनेक्शन करने के बाद अगर आप सिंगल आईसी के ऊपर इन दोनों स्पीकरों को चलाओगे तो यहाँ पर जो इसका ohms है यहाँ पर जो इसका ohms है वो देखिए कितना हो गया, एक ओम हो गया। यानी कि एक ohms के अंदर तो आपका जो आईसी है वो बहुत ज़्यादा हीट होगा। ohms अगर कम हो जाता है तो आईसी हीट होता है, और यहाँ पर तो आपने दो स्पीकर पैरेलल में करके इस आईसी को और ज़्यादा हीट कर दिया। तो यहाँ पर अब क्या होगा कि अगर देखिए सिंगल आईसी का बोर्ड है और आपके पास दो स्पीकर हैं तो आपको एट ओम दस वाट के लेने हैं, और अगर आपके पास डबल आईसी में कोई बोर्ड है तो वहाँ पर आपको फोर ohms दस वाट के लेने हैं। तो इस तरीके से याद रखें कि पैरेलल में अगर कभी कनेक्शन कर रहे हैं और आईसी जो है बोर्ड के अंदर सिंगल लगा हुआ है तो ये हमेशा याद रखें ohms ज़्यादा होना चाहिए। अगर पैरेलल कनेक्शन कर रहे हैं फोर ohms का स्पीकर नहीं होना चाहिए पैरेलल कनेक्शन में, क्योंकि पैरेलल कनेक्शन अगर आपने कर दिए तो वहाँ पर ohms कम हो जाएगा, आईसी ज़्यादा हीट होगा। तो दोस्तों मेरी वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।